7/3। अब क्या करो आप, 4 माइनस 7/3 कर दो और इधर कर दो 7/3 माइनस 2, एलसीएम ले लो, 12 माइनस 7, 3 से 3 कैंसिल, 5:1। ठीक है, इनका अनुपात आ गया 5:1। इनको टोटल करो, 6 हो गया, 6 हो रहा है और अपने पास है कितनी संख्या सिर की, 180 है, तो इसको सिर के बराबर ले लो, कितना 30 का मल्टीपल हो रहा है। तो निकालनी किसकी है, गाय की संख्या निकालनी, गाय का अनुपात 1 है, 1 को 30 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा 30। ये था अपना तीसरा मेथड, एलिगेशन मेथड। अब करेंगे अपन चौथा अपना ट्रिक है ऑप्शन मेथड। देखो ऑप्शन मेथड से कैसे करेंगे, जैसे अपन लेते हैं ऑप्शन नंबर ए, अपन को निकालनी किसकी संख्या है, गाय की निकालनी है, तो गाय की निकालनी है तो सबसे पहले ये अपन को ऑप्शन में गाय की संख्या ही देख के रखेगा। जैसे ऑप्शन नंबर ए लेते हैं तो इसमें गाय की संख्या है 130, तो मुर्गी की कितनी हो जाएगी, बची हुई संख्या मुर्गी की हो जाएगी, मुर्गी की कितनी होगी, 50। अब गाय के पैर कितने होते हैं, 4 होते हैं, तो 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो अब देखो गाय गाय की संख्या 520 आ रही है और जबकि टांगे तो 420 है, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। दूसरा लो 150, जब इसको 150 लोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, 30 आएगा। इसको 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो 600 हो रही है, ये तो और भी इससे भी ज़्यादा है ये संख्या, तो ये भी नहीं पॉसिबल है। तीसरा ऑप्शन 50 लो, 50 को करो 4 से मल्टीप्लाई और बचा कितना 130, 130 को करो 2 से, ये 200 और ये 260, मतलब कितना हो गया 460। अपने पास कितना है, 420 है, तो ऑप्शन नंबर 3 भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर 4, ये तो गाय है और बची कितनी, 150 मुर्गियां, 300, तो कितना आ गया 420। तो अपना ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा और हमारी ट्रिक्स आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारा चैनल GD campus उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और इससे रिलेटेड आप और भी ट्रिक जानना चाहते हो तो GD campus पे जाइए और वहाँ पर आप देख सकते हो। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks.